नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक थोड़ा सा अलग है लेकिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं Gmail के कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में जो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होते लेकिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। मैंने खुद देखा है प्रैक्टिकली कि बड़े-बड़े इंटरव्यू जो होते हैं वहाँ पर यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो दोस्तों इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों के साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। एक बार मुझे मौका मिला था डीसी और पीजीडीसी, एक्चुअल में ये एक एक साल के कोर्स होते हैं, कंप्यूटर से संबंधित कोर्स हैं। यहाँ पर प्रैक्टिकल होता है और प्रैक्टिकल में जो है 10 नंबर के ओरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, और आप उसमें कुछ भी पूछ सकते हैं कंप्यूटर इंटरनेट से संबंधित। तो मुझे मौका मिला था बच्चों से क्वेश्चन पूछने का, तो वहाँ पर मैंने 20 लोगों से क्वेश्चन पूछे थे और 20 लोगों से मैंने 3 प्रश्न पूछे थे केवल। मैंने पहला प्रश्न पूछा था, क्या आप लोग इंटरनेट का यूज़ करना जानते हैं? तो सभी का आंसर था बीसों बच्चों का कि जी हाँ, हम इंटरनेट का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो मेरा दूसरा क्वेश्चन था, क्या आप लोग Mail यूज़ करते हैं और यदि करते हैं तो क्या आप लोग Gmail के बारे में जानते हैं? तो लगभग सभी बच्चों ने कहा कि हाँ, हम Gmail का यूज़ कर लेते हैं। जो मेरा थर्ड क्वेश्चन था और लास्ट क्वेश्चन था कि यदि आप Gmail का यूज़ करते हैं तो क्या आप लोगों को CC और BCC के बारे में पता है, ये क्या होते हैं और इनका क्या प्रयोग होता है? तो मैं खुद यहाँ पर भौचक्का रह गया कि 20 में से लगभग 5 लोगों ने इनके फुल फॉर्म बताए कि बीस CC का मतलब होता है कार्बन कॉपी और BCC का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। लेकिन 20 में से इसका सही आंसर जो दे पाए थे कि इनका प्रयोग क्या होता है और इनमें अंतर क्या होता है, 2 से 3 छात्र ऐसे मुझे मिले जो इसका सही आंसर बता पाए, जो कि मैं पूछना चाह रहा था। कहने का मतलब ये है कि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है और आप लोगों को भी इसके बारे में पता होना चाहिए। तो चलिए Gmail के हम कुछ ऐसे फीचर्स देख ले, कुछ क्या सभी फीचर्स देख लेते हैं जिनके बारे में आप लोगों को पता होना बहुत ज़रूरी है। तो हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर जो कंपोज रहता है वहाँ से, ठीक है। तो कंपोज में क्या करते हैं, हम फाइल अटैच करते हैं जो कि हमें सामने वाले के बन-, सामने वाले बंदे को सेंड करना है। आपको वो फाइल एम एस वर्ड की हो सकती है, एक्सेल की हो सकती है, या फिर कोई फ़ोटो या इमेज या फिर पीडीएफ कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से हम वो फाइल अटैच करते हैं। उसके बाद फ्रॉम में क्या रहता है कि जैसे मैं किसी को मेल सेंड कर रहा हूँ तो यहाँ पर मेरी मेल आईडी ऑटोमेटिकली आ जाएगी, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर? तो फ्रॉम और अटैच आप समझ गए हैं। इसके बाद टू में क्या टाइप करते हैं कि यदि हम किसी बंदे को, जिस बंदे को हम मेल सेंड कर रहे हैं उसकी मेल आईडी यहाँ पर हम टाइप करते हैं। जैसे यहाँ पर मैं राम को मेल सेंड कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं राम की क्या करूँगा, मेल आईडी टाइप कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पर राम की मेल आईडी टाइप कर दी है। क्लियर? तो जो भी हमने यहाँ से फाइल अटैच की है, जो भी फाइल हमने अटैच की है वो राम को सेंड हो जाएगी। लेकिन यदि हम उसी फाइल, उसी मेल का कार्बन कॉपी किसी दूसरे बंदे को भेजना चाह रहे हैं तो उसको हम कैसे भेजेंगे, तो वो हम यहाँ पर लिख देंगे। सपोज कीजिए मैं उसकी कार्बन कॉपी जो है मोहन को भेजना चाह रहा हूँ, तो उसकी मेल आईडी मैं यहाँ पर मोहन की मेल आईडी यहाँ पर टाइप कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पर मोहन की मेल आईडी टाइप कर दी है। अब दोनों में अंतर क्या है, हम चाहें तो जैसे हम पांच बंदों को मेल सेंड करना चाह रहे हैं तो पांचों बंदों की मेल आईडी यहाँ पर टाइप कर सकते हैं राम के बाजू में, कॉमा कर करके यहाँ पर हम दो दूसरी मेल आईडी टाइप कर दी, फिर तीसरी कर दी, फिर यहाँ पर चौथी कर दी, पांचवी कर दी। तो यहाँ पर हम मेल आईडी तो यहाँ पर भी लिख, लिख सकते थे। क्लियर है? तो हमने यहाँ पर CC में क्यों लिखी? CC में हमने सबसे पहले तो CC का मतलब क्या होता है, कार्बन कॉपी। और कार्बन कॉपी में यदि हम किसी का मेल लिखते हैं तो दोनों बंदों को एक दूसरे के बारे में पता होता है कि जो मेल हमें मुझे आया है वो इस बंदे को भी भेजा गया था, मोहन को। कहने का मतलब ये है कि राम को भी इसके बारे में पता होगा कि हमें जो मेल आया है वही का वही मेल मोहन को भी भेजा गया है। ठीक है, और मोहन को भी पता होगा कि जो मेल मुझे प्राप्त हुआ है वो राम को भी भेजा गया है। क्लियर है? तो CC में आप अंतर, CC में आप, CC को आप समझ चुके हैं। अब हम बात कर लेते हैं BCC की। तो BCC का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। और यदि यहाँ हम किसी को भेज रहे हैं मेल, जैसे यहाँ पर हम बॉस को मेल भेज रहे हैं तो हमने यहाँ पर बॉस की मेल आईडी टाइप कर दी, हमने लिखा बॉस की मेल आईडी यहाँ पर लिखी। ठीक है, मैंने बॉस की मेल आईडी लिखी। अब यहाँ पर हम तीन लोगों को मेल भेज रहे हैं और कार्बन कॉपी मतलब CC में जिसको लिखा है तो एक दूसरे के बारे में पता है कि जो मेल मुझे मिला है वो इसको भी मिला है और जो इसको मिला है वो मुझे, मतलब दोनों को पता होगा। लेकिन जो हमने BCC में जो चीज़ लिखी है उसके बारे में ना तो राम को पता होगा ना मोहन को पता होगा। क्लियर? कि हमने जो मेल भेजा है वो यहाँ बॉस को भी भेजा है। मतलब ब्लाइंड मतलब क्या होता है, अंधा, अंधी कार्बन कॉपी, मतलब कि ना तो टू वाले को पता होगा, ठीक है, और ना CC वाले को पता होगा कि, कि यहाँ थर्ड पर्सन को भी वही का वही मेल सेंड किया गया है। तो एक ही बार में सारी चीज़ें हो जाएंगी। ठीक है, यदि एक बार में आप किसी ऐसे बंदे को भेजना चाह रहे हैं तो आप BCC, CC और BCC में अंतर समझ गए होंगे। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम लिखते हैं सब्जेक्ट यहाँ पे कि आप मेल सेंड कर रहे हैं उसका विषय वस्तु क्या है। जैसे कि हम आवेदन बनाते थे बचपन में, छुट्टी के लिए आवेदन पत्र, उसी प्रकार से यहाँ पर हम क्या करते हैं कि वो सब्जेक्ट लिखते हैं कि किस संबंध में मेल हम सेंड कर रहे हैं। क्लियर? कंपोज में क्या रहता है, कंपोज में हम उसका डिटेल लिखते हैं कि मेल क्या है और इसके बारे में क्या बताया गया है, और यदि आप चाहें तो पूरा का पूरा मेल टेक्स्ट में भी यहाँ कंपोज में लिख सकते हैं और लिख सकते हैं कि यहाँ पर हमने कौन-कौन सी फाइल अटैच की हुई है, इसको डाउनलोड कर लें, इसको वॉच कर लें और थैंक यू और वगैरह वगैरह। और यहाँ पर हम अपने सिग्नेचर भी बना सकते हैं कि हमारा ऑफिस कौन सा है। ये सारी चीज़ें हम कंपोज में टाइप करते हैं और यहाँ क्या करते हैं, सेंड पे क्लिक करके हम आसानी से मेल को सेंड कर पाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये फीचर्स तो सभी को पता होते ही हैं, लेकिन जो मेन चीज़ है वो है CC और BCC। तो ये चीज़ें आप लोगों को पता होना चाहिए। तो दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है, पूरी ईमानदारी के साथ कमेंट करके बताना है कि क्या आप लोगों को CC और BCC में अंतर पता था, क्लियर है, और आपको वीडियो कैसा लगा ये भी हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक कर दें। और क्या आप लोग चाहते हैं कि कुछ टेक्नोलॉजी से संबंधित डेली जो हम यूज़ करते हैं उनसे संबंधित कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो क्या उस पर भी आप लोग वीडियो चाहते हैं? थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।